Hello friends, welcome to YouTube channel J K math Masti. मैं हूं जितेंद्र। आज को आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ बायोलॉजी के ट्वेल्थ चैप्टर के objective top twenty question, sorry top thirty question आज हम बात करने वाले हैं। उससे पहले हम बात करेंगे आज है ट्वेल्व टू अक्टूबर। आज क्या है? टू अक्टूबर। तो आज आज आपको पता है कि आज टू अक्टूबर यानी गांधी जयंती है, तो happy birthday of Gandhi ji, M K Gandhi, जिसे राष्ट्रपिता के नाम से जाना जाता है, तो आपको मालूम होगा। तो आज चलिए इस वीडियो में क्या बात कर रहा हूँ, मुख्य टॉपिक वो आज हम लोग बात करेंगे। तो चलिए आगे बढ़, तो हम आज बात करने वाले हैं, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, आपके सामने शो हो रहा होगा कि जीवों में जनन, जो ट्वेल्थ पास, जो ट्वेल्थ का जो बायोलॉजी चैप्टर, उसका पहला चैप्टर का जितना भी इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव Question बनने वाला है। आपको पता है कि जो भी अब परीक्षा होने वाला, एग्जाम होने वाला है, उसमें सत्तर परसेंट ऑब्जेक्टिव पूछने वाला है। तो इसमें जितना भी इम्पोर्टेंट बनने वाला है बायोलॉजी में टॉप थर्टी Question मैं आज पूरा आपको हटा दूंगा। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये पूरा वीडियो आज जरूर अंत तक देखें, क्योंकि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत ही खास होने वाला है। पूरा जितना भी इम्पोर्टेंट जनन पार्ट से जीवों में जनन है, लेसन वन है, बायोलॉजी ट्वेल्थ पार्ट वन का, तो मैं आज बताने वाला हूँ थर्टी टॉप थर्टी Question. तो चलिए वीडियो का स्टार्ट करते हैं। मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए कि जब भी मैं वीडियो सबसे पहले आप तक। तो सबसे पहले फर्स्ट Question आपको क्या दिख रहा होगा, यहाँ पे दिख रहा होगा, जब संतति की उत्पत्ति एकल जनन के द्वारा होती है तब एक विधि कहलाती है। तो जब संतति की उत्पत्ति होती है तो एकल जनक के द्वारा होती है तब एक विधि क्या कहलाती है। तो इस विधि को क्या कहते हैं, तो अलैंगिक जनन कहते हैं, तो अलैंगिक जनन कहते हैं, ये आपको याद रखना। फिर सेकंड नंबर Question आपको आ रहा है, तो ये क्या रहा है कि जब नर और मादा गैमिट में युग्मक होता है तब क्या कहलाता है। जब नर और मादा जो यानी जो नर और मादा होता है, यानी कि नर और मादा आपको मालूम है कि जो पुरुष और महिला होती है, जो गैंगिक गैमिट में युग्म होता है तब क्या कहलाता है, तो लैंगिक जनन कहलाता है, तो लैंगिक जनन कहलाता है, आपको याद रखना है, तो ये आपको याद रखना है। थर्ड नंबर Question क्या आता है, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, तो एक पुंजक के संबंध में निम्न में से कौन सही है। तो एक पुंजक के संबंध में निम्न में से कौन सही है, तो कौन सही है, तो कौन सही है, तो आकारिकीय तथा अनुवांशिका के समान, अनुवांशिका के समान, तो ये आपको याद रखना। फिर, फिर चौथा नंबर Question क्या आ रहा है, तो जनक समान जीव प्राप्त करता है। जब जनक में समान जीव कौन सा प्राप्त होता है, तो विखंडन होता है, तो ये विखंडन होता है, आपको याद रखना है, तो ये आपको याद रखना है, तो आपको ये याद रखना है। तो चलिए आगे चलते हैं। फिफ्थ नंबर Question हम लोगों को क्या आता है, तो यहाँ पे आपको फिफ्थ नंबर Question यहाँ पे शो हो रहा होगा, यहाँ पे आपको फिफ्थ नंबर Question तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो फिफ्थ नंबर Question आपका विखंडन किसमें पाया जाता है? जो विखंडन होता है, जो विखंडन होता है उसमें किसमें किसमें पाया जाता है? तो ये अमीबा और पैरामीशियम में पाया जाता है, इटिस और में पाया जाता है, तो ये आपको याद रखना। फिर मुकुलन द्वारा जनन किसमें होता है? जो मुकुलन द्वारा जनन होता है, जो यानी जो मुकुलन द्वारा जनन होता है वो किसमें होता है? ये जो ये Question 2015 में बी में पूछा गया, तो ईस्ट में होता है, आपको ये याद रखना है। फिर कौन पुष्पी पौधे के जनक में काम नहीं आता है? तो कौन पुष्पी पौधे के जनक में काम नहीं आता है? आपको वीडियो पसंद आता जा रहा है तो लाइक कर दीजिएगा, फिर और कॉपी करके लिंक को एकदम पूरा पूरा एकदम पूरा शेयर कर दीजिएगा, ये याद रखना। तो कोनिकिया होता है, तो आपको ये याद रखना। बंगाल का आतंकी से का ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ये 2021 में जो आपको एग्जाम होने वाला है जो इंटर का, तो उसमें बायोलॉजी में Question पूछा जा सकता है, जो फरवरी में एग्जाम होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बंगाल का आतंकी से कहा जाता है तो जलकुंभी को कहा जाता है, ये जलकुंभी को कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर नाइन नंबर Question आपका किसमें बहुकोशिकीय जल बीजाणु पाया जाता है? किसमें बहु, किसमें बहुकोशिकीय कोशिका जल जीवाणु पाए जाते हैं? तो वाई वाउचेरिका में पाया जाता है, तो वाउचेरिका में पाया जाता है, आपको याद रखना है। कोनिडिया का निर्माण किससे होता है? कोनिडिया का निर्माण किससे होता है? पेंसिलिनियम से होता है, पेंसिलिनियम से होता है, ये आपको याद रखना है। फिर अगर नेक्स्ट चलते हैं आगे क्या दिया आपको, तो फिर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा Question शो हो रहा होता था, टेंथ नंबर टेंथ हो गया था, इलेवंथ। अब देखिए पुनर्वर्धन की क्रिया किसे किसमें होती है? पुनर्वर्धन की क्रिया किसमें होती है? स्पंजों में होती है, याद रखना है। फिर जलकुंभी सिक्सटी फाइव थाउजेंड से अधिक पौधे किस कितने माह में उत्पन्न करता है? जो जलकुंभी होता है उसमें जो पैंसठ हजार से अधिक पौधे कितने माह में उत्पन्न करता है? तो आठ माह एट मंथ में ये उत्पन्न करता है, आपको याद रखना है। फिर कौन केवल एक बार अपने जीवन काल में पुष्प प्राप्त करता है, पुष्प पैदा करता है, यानी ये फूल पैदा करता है, तो एक बार ही करता है, ये जो बांस यानी बम्बू होता है जो एक बार ही करता है। फिर किसमें बारह वर्ष में सिर्फ एक बार पुष्प लगते हैं? जो कौन सा वो पौधा है या क्या है पौधा है जो उसमें एक बार ही पुष्प लगता है, वो कौन सा है? तो वो नील कुंजरी हो जाएगा, तो ये नील कुंजरी हो जाएगा, आपको याद रखना। फिर फिफ्टी नंबर Question आता है, मध चक्र पाई जाती है, किसमें पाई जाती है मध चक्र? तो गाय, भेड़, कुत्ता, ये सभी में पाया जाता है, तो ये आपको याद रखना है, तो ये आपको याद रखना है। तो पंद्रह Question हो गया। फिर अगला तो फिफ्टीन Question मैंने आपको बताया। फिर सिक्सटीन नंबर Question क्या आ रहा है? तो ऋतुस्राव चक्र किसमें होता है? ऋतुस्राव चक्र किसमें होता है? तो मनुष्य में, बंदर में और छिपकली में, चिंपैंजी यानी बंदर होता है उसमें होता है, तो ये आपका। फिर सिक्स सेवेंटी नंबर Question आप कहता है द्विलिंगी प्राणियों के क्या उदाहरण है? जो द्विलिंगी प्राणी होता है उसका क्या क्या उदाहरण है, उसके एग्जाम्पल कौन कौन सा? तो स्पंज, स्पंज हो जाएगा, टेलपॉर्म हो जाएगा, फिर जोंक हो जाएगा, तो आपको याद रखना। फिर एट्टी नंबर Question क्या आता है आपको, मनुष्य में युग्म युग्मक युग्मकों में गुणसूत्रों की संख्या होती है तो ये फोर्टी सिक्स होता है। जो मनुष्य होता है, जो ह्यूमन है, उसमें कितना होता है, जोड़ी कितना फोर्टी सिक्स है आपको याद रखना। फिर नाइनटी नंबर को कौन अंड प्रजनन प्रजक प्राणी है, तो कौन अंडजनन प्राणी है, तो जो अंडा देने वाला कौन कौन सा प्राणी है, तो मुर्गी हो जाएगा, सांप हो जाएगा, मगरमच्छ हो जाएगा और टीसी हो जाएगा, आपको याद रखना है। फिर नाइनटी नंबर को, सॉरी ट्वेंटी नंबर को होता है, जब निषेचन शरीर के बराबर बाहर होता है, जब निषेचन यानी शरीर के बाहर होता है तब उसे क्या कहते हैं, जो जब जब यानी निषेचन शरीर के बाहर होता है, यानी शरीर से हट के होता है तो उसे क्या कहते हैं, बाहर निषेचन कहते हैं, आपको याद रखना। कौन सा भाग द्विगुणित होता है, तो युग्मजन होता है, तो युग्मनज होता है, तो आपको याद रखना है, तो आपको ये याद रखना है। तो पर चलिए फिर नेक्स्ट देखते हैं क्या आता है आप लोगों का। तो, तो यहाँ पे ट्वेंटी टू नंबर Question, कौन सा भाग आगुणित है, यानी कौन सा भाग जो है अगुणित होता है, तो ये पराग होता है, भाग ये पराग होता है, आपको याद रखना है। फिर अगला आता है ट्वेंटी थ्री नंबर Question, क्या आता है आपके सामने शो हो रहा है, आपको दिख रहा होगा। तो अजय में वृद्धि, अजय में वृद्धि प्रजनन होता है, अजय में वृद्धि प्रजनन होता है तो बुलबिल द्वारा होता है, तो बुलबिल द्वारा होता है, ये आपको याद रखना है। एग्जाम के जरिए बहुत इंपॉर्टेंट Question होने वाला, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट Question है। फिर चौबीस नंबर क्या आता है Question, तो सल सल्क कंद का उदाहरण है, सलकंद का क्या उदाहरण है, तो ये ओनियन यानी प्याज होता है, तो ये प्याज होता है, आपको याद रखना। पेचुआ प्राणी है, केचुआ प्राणी क्या, सॉरी पेचुआ नहीं केचुआ, तो केचुआ प्राणी, केचुआ प्राणी क्या है एक, तो द्विलिंगी है, एक के द्विलिंगी प्राणी है। तो केचुआ का एक द्विलिंगी प्राणी है, जो केचुआ जो होता है जो किसान के लिए बहुत ही दोस्त के समान माना जाता है, तो किसान के लिए दोस्त माना जाता है, तो आपको याद रखना है। फिर कौन उभयलिंगी पादप नहीं है, कौन उभयलिंगी पादप नहीं है, तो पपाया, पपाया यानी पपीता, पपीता वैसा वो फल जो सभी इसमें सभी फलों का बाप है, यानी क्या बोलते हैं इसको, सब फलों का इसमें सब विटामिन पाया जाता है। ए टू जितना भी ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, ई हो गया, के हो गया, जितना जितना भी विटामिन है तो ये सब विटामिन का ये बाप, यानी इसमें सब विटामिन पाया जाता है। तो पाका पपीता याद रखिएगा, आपको पाका पपीता ये याद रखिएगा, याद रखिएगा। फिर ट्वेंटी सेवन नंबर Question, किसमें जल, जल के माध्यम से निषेचन होता है, माने कौन सा वो, कौन सा जो जीवाणु है या पौधा है या कोई है जिसमें जल के माध्यम से निषेचन होता है, तो निषेचन होता है तो शैवाल, टेरिडोटाइटस, बायोफाइटस, क्या है बायोफाइटस, तो है आपको ये याद रखना है। फिर चलते हैं अगला में क्या, तो अगला आता है ट्वेंटी एट नंबर को, अट्ठाईस नंबर Question, किसमें बाह्य निषेचन होता है, तो किसमें बाह्य निषेचन होता है, तो ये मेढक में होता है, आपको याद रखना। किसमें बाह्य निषेचन होता है, तो ये मेढक में याद होता है, यानी फ्रोग में होता है, याद रखना है। फिर ट्वेंटी नंबर Question है, कौन सजीव प्रजक नहीं है, कौन सजीव प्रजक नहीं है, तो मुर्गी नहीं, यानी हेन, हेन यानी नहीं है, मुर्गी नहीं है, आपको याद रखना है। फिर थर्टी नंबर यानी इस वीडियो का लास्ट Question आने वाला है आपको, तो आपको यहाँ पर शो हो रहा होगा आपका युग युग्मक स्थानांतरण हो सकता है? तो किसमें युग्मक स्थानांतरण होता है? जल, वायु, हवा द्वारा हो सकता है, यानी सभी में हो सकता है। तो ये आपको ये वीडियो का आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को।